नमस्कार, Teachers Academy online coaching institute से मैं हूँ अम्बरीश शुक्ला, आप सबका बेहद स्वागत है। assistant professor बनने के लिए समय समय पर योग्यता में परिवर्तन किया जाता रहता है और एक परिवर्तन फिर निकल कर सामने आ रहा है, जिसमें बताया जा रहा है कि assistant professor के लिए पीएचडी जरूरी नहीं, नेट पास होना काफ़ी है। यहाँ पर कुछ नियम दिए गए हैं। कॉलेजों या यूनिवर्सिटियों में assistant professor बनने के लिए पीएचडी जरूरी नहीं है। यूजीसी के अध्यक्ष प्रोफेसर एम जगदीश कुमार ने बताया कि नए नियमों के तहत किसी भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी में assistant professor बनने के लिए पीएचडी अनिवार्य नहीं होगी। इसके लिए अब सिर्फ यूजीसी की राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा यूजीसी नेट क्वालिफाई करना पर्याप्त माना जाएगा। इससे पहले यूनिवर्सिटियों में पढ़ाने के लिए पीएचडी की डिग्री अनिवार्य थी, लेकिन अब नए नियम से छात्रों को राहत मिलेगी। प्रोफेसर कुमार ने कहा कि एक राष्ट्र एक डेटा पोर्टल विकसित किया जा रहा है, जिसमें यूजीसी के सभी दिशा निर्देश और अन्य जानकारी होंगे। अगले शैक्षणिक वर्ष से शिक्षा की पारिभाषिक पद्धति में साथ साथ राष्ट्रीय डिजिटल विश्वविद्यालय के माध्यम से गुणवत्तापूर्ण शिक्षा जो है वो सीधे छात्रों तक पहुंचाई जाएगी, जिसकी तैयारी चल रही है। यूजीसी के अध्यक्ष प्रोफेसर एम जगदीश कुमार ने कहा कि पीएचडी गाइड के लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। नियमित फैकल्टी अपनी प्रोबेशन की अवधि में भी पीएचडी करवा सकेंगे। उनके प्रोबेशन के दौरान भी उन्हें पीएचडी स्कॉलर अलॉट किया जा सकता है। यूजीसी की ओर से 20 जनवरी को हुई बैठक में इसका फैसला लिया गया। पीएचडी गाइड की कमी के चलते यह फैसला लिया गया है। गाइड की कमी के कारण कई स्कॉलर्स अपनी रिसर्च पूरा नहीं कर पाते थे। वहीं प्रोफेसर, assistant professor और एसोसिएट प्रोफेसर को निश्चित संख्या में भी स्कॉलर्स अलॉट किए जाते हैं। इसी कमी को देखते हुए फैसला लिया गया है। ऑनलाइन या डिस्टेंस लर्निंग से पीएचडी करने पर रोक कर दी गई है। यूजीसी की ओर से पीएचडी कोर्स को लेकर नए नियम लागू किए गए हैं। नए नियम में पीएचडी के लिए अधिकतम छः साल का समय दिया गया है। उम्मीदवारों को री रजिस्ट्रेशन के जरिए ज़्यादा से ज़्यादा दो साल का और समय दिया जाएगा। नए नियम के तहत ऑनलाइन या डिस्टेंस लर्निंग से पीएचडी करने पर रोक लगा दी गई है। इससे पहले थीसिस जमा करने से पहले शोधार्थी को कम से कम दो शोध पत्र छपवाने पड़ते थे। अब नए नियम से रिसर्च की प्रक्रिया के दौरान दो रिसर्च पेपर छपवाने की अनिवार्यता खत्म कर दी गई है।
यूजीसी ने assistant professor भर्ती के लिए पीएचडी की अनिवार्यता खत्म कर दी थी, लेकिन विरोध के बाद 1 जुलाई 2021 को assistant professor भर्ती के लिए पीएचडी की अनिवार्यता लागू की गई थी। इसके अनुसार इच्छुक उम्मीदवार को assistant professor भर्ती के लिए संबंधित विषय में मास्टर्स की डिग्री धारक होना जरूरी है और नेट क्वालिफाई होना भी जरूरी है। क्वालिफाई करना अभी भी अनिवार्य योग्यता है, जिसके बगैर उम्मीदवार आवेदन करने की भी पात्रता नहीं रखते हैं। यूजीसी का निर्णय केवल मौजूदा कोरोना की स्थिति को देखते हुए अस्थायी तौर पर था। पीएचडी की अनिवार्यता पर रोक 1 जुलाई 2023 तक लागू रखने की बात की गई थी। इस दौरान निकलने वाली भर्तियों के लिए बगैर पीएचडी धारक उम्मीदवार आवेदन करने को कहा गया था। तो इस तरह से कई परिवर्तन यूजीसी करता रहता है। अब इसमें एक परिवर्तन तो ये हुआ है, अगर कोई प्रोबेशन पीरियड में है तो पीएचडी करवा सकेगा। डिस्टेंस लर्निंग और ओपन से जो लोग करते थे ऑनलाइन, वो भी समाप्त कर दिया गया है पीएचडी। साथ ही साथ दो रिसर्च पेपर आपको छपवाने पड़ते थे पीएचडी के दौरान, तो उसको भी ख़त्म कर दिया गया है। और बिना पीएचडी के भी आप assistant professor बन सकते हैं, इस पर भी बात की गई है। इसी तरह के महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए आप हमसे जुड़े रहिए। समय-समय पर और अच्छी खबरें हम आपको देते रहेंगे। धन्यवाद।